statistics क्या है? मुझे तो भाई उसी दिन समझ आ गई थी जब क्लास में सर ने कहा था लड़कियां साइड पे हो जाएं, लड़के साइड पे हो जाएं। तो वो असल में सर ने स्टैट लगाई थी, स्टैट लगा के बोला था कि जेंडर स्पेसिफिक ग्रुप्स बन जाएं। फिर एक दफ़ा तब पता चला जब हमें बताया गया कि फ़लाँ जगह से सामान उठा के लेके आना है और वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो घर दे मुंडे उन्होंने भेज दियो, ठीक है। फिर अक्सर औकात पुराने ज़माने के अंदर जब कहीं पे शादी होती थी तो घर वाले बिस्तर इकट्ठे करने भेज देते थे कि लेके आओ, और अक्सर औकात वो लड़के जाते थे। सो, इसी तरीके से जब आप किसी को ग्रुप करते हैं, ग्रुपिंग करते हैं चीज़ों की, वो भी statistics के अंदर आती है। लेकिन अब स्टैट को हम वैसे डिफाइन करते हैं जैसे गोरा पाजी डिफाइन करते हैं। Let's see, मैं नोटपैड आपके सामने शेयर करता हूँ अपना और उस पर देखते हैं कि स्टैट हमारे लिए क्यों ज़रूरी है और स्टैट हम कैसे सीख सकते हैं। लें जनाब, आपके सामने ये मेरी स्क्रीन शेयर हो रही है। अब यहाँ पे मैं आपको statistics की डेफिनेशन गोरे की दिखाऊंगा, then हम उसको समझेंगे कि statistics हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। ओके, let's see. लें जनाब, अब यहाँ पे जो statistics की डेफिनेशन है, this is something like this. Statistics यानी कि स्टैट ऑब्वियसली जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, is a branch of mathematics, ठीक है, मैथमेटिक्स की ब्रांच है। तो क्यों? क्योंकि हमें मैथमेटिक्स और नंबर्स और नंबर थ्योरीज और बाकी चीज़ें आनी चाहिए इसको सीखने के लिए। यानी कि अगर मैं यहाँ पे सात लिखता हूँ, आपको पता है कि ये होल नंबर है, ठीक है। सो अगर मैं सात इशारिया पाँच लिखता हूँ तो आपको पता है ये डेसिमल पॉइंट्स हैं। So these kind of small things you should know. Is a branch of mathematics that deals with the collection. अब मैं यहाँ पे कीवर्ड्स लिखूंगा, collection, analysis, second one is analysis, interpretation, third one is interpretation, interpretation, number four is presentation. So मैं यहां पे लिखता हूं number four presentation and organization of data, and organization of data. ये जो पांच पिलर्स हैं ना statistics के, यही जो हैं पिलर्स, ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं समझने, ठीक है। और ये पांच पिलर्स के इर्द गिर्द सारी की सारी स्टैट जो है आपकी वो घूमती है। अब अगर आप देखें, अगर गौर करें, डेटा कलेक्शन यानी कि डेटा लेना कैसे है, सैम्पलिंग इसके अंदर आ जाएगी आपकी, ठीक है, सैंपल कैसे करना है data. Second one is analysis, तो यहाँ पे आपकी सारी की सारी data analysis की टेक्निक्स यूज हो जाएंगी, ठीक है। Number third is data interpretation. Interpretation कब होगी? जब आप एनालिसिस करके ग्राफ्स बनाएंगे, तो वो भी स्टैट के अंदर आते हैं, जिसको हम प्लॉटिंग बोलते हैं, ठीक है।
फिर इसके बाद जनाब आपकी प्रेजेंटेशन, जो आप प्लॉट्स को इंटरप्रेट करने के बाद प्रेजेंट करते हैं टू the general audience, वो भी इसी में आ जाएगा। Number fifth one is organization of data, यानी कि जो लोग आजकल बिग डेटा को यूज़ कर रहे हैं वो ऑर्गेनाइज कैसे करते हैं, यानी कि गूगल के पास इतना ज़्यादा डेटा आ रहा है वो कैसे ऑर्गेनाइज करता है, तो उसके पीछे भी आपकी statistics इन्वॉल्व है, यानी कि हर जगह पे आपके पास statistics इन्वॉल्व है। ठीक है, अब आपको समझ आ गई कि यहाँ पे statistics जहाँ जहाँ पे इन्वॉल्व होगी वहाँ वहाँ पे हमें चीज़ों को और भी डिटेल में समझना ज़रूरी होगा। अब यहाँ तक आपको समझ आ गई कि ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स है जो जो इन पांच पिलर से डील करती है, collection, analysis, interpretation, presentation and organization. अब इसके बाद आगे क्या है, in applying statistics to a scientific, industrial और social problems, it is conventional to begin with the statistical population और statistical model to be studied. ठीक है, अब यहाँ पे ये बताना चाह रहा है गोरा कि जनाब जब आप एनालिसिस करते हैं, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस किसी साइंटिफिक स्टडी पे, आप में से काफ़ी लोग हैं जो पी एच डी कर रहे होंगे, जो मास्टर्स कर रहे होंगे, जिनको पता नहीं होगा कि किस तरीके से स्टैट लगानी है, तो वो उनके जो साइंटिफिक क्वेश्चन है उसमें जो डेटा आ रहा है, ऑब्जर्वेशन आ रही है उस पर, फिर इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन, अगर मैंने गूगल की आपको एग्जांपल दी उसके ऊपर भी यही काम होता है। फिर सोशल प्रॉब्लम, जो सोशियोलॉजी के लोग हैं वो जब डेटा को एनालाइज करने से पहले लेके आते हैं सोशियोलॉजी वाले, वो कैसे लेके आना है, सर्वे कैसे करवाना है, बाकी सारी चीज़ें। फिर आपका क्या होता है, इसको स्टार्ट करने के लिए आपको पॉपुलेशन से स्टार्ट करना पड़ता है या स्टैटिस्टिकल मॉडल से। ठीक है, सो बेसिकली स्टैट क्या है, स्टैट आपका डेटा के इर्द गिर्द घूमना, डेटा के इर्द गिर्द घूम के डेटा से इनपुट लेना, डेटा के आने से पहले स्टैट स्टार्ट हो जाती है और जाने के बाद तक स्टैट स्टार्ट स्टार्ट स्टैट जो है उसका रोल रहता है। यानी कि डेटा का life cycle, data life cycle, data का जो लाइफ साइकिल है इसके अंदर स्टैट इन्वॉल्व है। फॉर एग्जांपल आप डेटा लेते कैसे हैं, जिसमें कलेक्शन आ गई, ठीक है, फिर आप एट the end data को प्रेजेंट करके स्टोर कैसे करते हैं वहां तक, बीच में जितने भी स्टेप्स हैं, जितने भी टेस्ट हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, वो सारी की सारी statistics के अंदर इन्वॉल्व होती हैं। अब आपको समझ आ गई होगी कि पिछले लेक्चर में, यानी कि जो मैं पहले आपको बता रहा था कि जो डेटा है वो हम ऑब्जर्वेशन से कलेक्ट करते हैं और फिर उसको मेजर करते हैं। सो, ज़ाहिरी बात है जब आप उस डेटा को कलेक्ट कर रहे हैं उसको कुछ ना कुछ तो करना है ना। क्यों डेटा कलेक्ट कर रहे हैं आप? डेटा कलेक्ट कर रहे हैं किसी एक प्रॉब्लम की वजह से। प्रॉब्लम क्या होती है और स्टैट उसे कैसे रिजॉल्व करती है, now we will see that one.